हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे हरे मटर का नाश्ता, जो बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप शाम के चाय के साथ इसे आप खा सकते हैं और बहुत ही अलग तरीके से बनाया है और बहुत झटपट ही बन जाता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये सुबह के या शाम के नाश्ते के लिए बहुत ही परफेक्ट है। इस तरह से हमने ये हरे मटर ले लिए हैं और इसे हमने छील लिया है। छील के हमने धो लिया है। ये हमने हरी मिर्च काट ली है और गैस चूल्हे पे हमने कुकर रख दिया है। कुकर हमारा गर्म हो गया है। उसमें हम दो चम्मच के लगभग सरसों का तेल डालेंगे। तेल ज़्यादा नहीं डालेंगे और जीरा से तड़का लगा देंगे और जीरा हमारा थोड़ा सा गोल्डन हो जाए उसके बाद इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे और ये हमने हरी मिर्च डाल दी है और हरी मिर्च को भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। ये बहुत ही झटपट बन जाता है। और इस तरह से हमने इसमें जो हरे मटर को छील के रखा था वो हमने सारा हरा मटर इस कुकर में डाल दिया है और इसे हम मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे और स्वाद के अनुसार नमक और इसे हम मिक्स करेंगे फिर से। तेल मसाला सब हल्दी एक साथ मिक्स हो जाए। अब इसमें हम आधे गिलास, आधे एक कप के बराबर पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसमें हम एक से दो सीटी लगाएँगे और इस तरह से हमारे मटर रेडी हो जाएगा। और ये देखिए हमने एक से दो सीटी लगाई, बहुत ही अच्छे तरीके से गल गया है। और इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे। इस तरह से देखिए बहुत ही यमी बनता है, बहुत ही टेस्टी। इस तरह से हमने इसे प्लेट पे निकाल दिया है। और इसमें हम थोड़ा सा भूजा या मूड़ा आप जो भी बोलते हो उसको हम इसके ऊपर से डाल देंगे। आप इस तरह से खाएंगे, नाश्ते का स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। और इसमें हमने भुजिया नमकीन डाल दी है, आप कोई भी इस पर नमकीन डाल सकते हैं। और ये हमने हरी मिर्च डाल दी है, धनिया की पत्ती डाल दी है। और इसमें थोड़ा सा खट्टा करने के लिए या आमचूर पाउडर डाल दीजिए या नींबू इसमें डाल के खाएं। और ये हमने नींबू डाल दिया है। इसे अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें और कमेंट में बताइएगा किस किस ने इस तरह से ये मटर का नाश्ता खाया है, हरे मटर का नाश्ता। फिर मिलते हैं आपको एक नए रेसिपी के साथ। धन्यवाद।